फ्री Subscribe कीजिए jawabi baba चैनल को और बेल आइकन को दबाएं, रोज पाएं ऑसम नॉलेज वीडियोस।
CPM digital marketing में क्या होता है, CPM क्या होता है, इसका मतलब मैं समझाऊंगा बहुत ही छोटे वीडियो में, आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। देखते रहिए इस वीडियो को आगे। मेरा नाम है हुसैन, आप देख रहे हैं Jawabibaba channel. Let's begin. दोस्तों, CPM की फुल फॉर्म होती है cost per M, cost per thousand. मैंने कई जगह देखा है कि लोग M को मिलियन समझ लेते हैं और ये बहुत ही नेचुरल है क्योंकि M से मिलियन होता भी है, M से थाउजेंड नहीं होता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, M यहाँ पे जब बोला जा रहा है तो ये रोमन डिजिट्स, रोमन नंबर्स का यूज़ हो रहा है। रोमन में M जो सिंबल है उसको थाउजेंड के लिए यूज़ किया जाता है। तो मैंने कई जगह लोगों को M को मिलियन से कंफ्यूज होते हुए देखा है और वो CPM को समझ लेते हैं कॉस्ट पर मिलियन। ये बिल्कुल गलत है। CPM का मतलब digital marketing में होता है cost per thousand, cost per thousand views। ठीक है, ये एक एडवर्टाइजमेंट पेमेंट मॉडल है, यानी कि इसके हिसाब से जब आप डिजिटल एडवर्टीजमेंट चला रहे हैं तो आप चूज़ कर सकते हैं कि आप कौन सी मेथडोलॉजी, कौन सा पेमेंट मेथड, कौन सा एडवर्टाइजमेंट मॉडल आप फॉलो करना चाहते हैं। CPM एक मॉडल है, CPC दूसरा मॉडल है जिसके बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाई है। CPC का मतलब है कॉस्ट पर क्लिक, जितने क्लिक उसके हिसाब से पैसे। CPM जो होता है वो कॉस्ट पर थाउजेंड होता है। यहाँ पे CPM का मतलब पर थाउजेंड क्लिक से नहीं बल्कि पर थाउजेंड व्यूज से है, पर थाउजेंड इम्प्रेशन से, ठीक है। ज़्यादातर ये बैनर एड्स के लिए होता है। अवेयरनेस कैंपेन अगर आप चला रहे हैं तो वहाँ पे इसका ज़्यादा सेंस बनता है। इसका मतलब ये है कि अगर आपका जो डिजिटल एड है वो जब दूसरी वेबसाइट्स पे दिखता है, चाहे भले ही यूज़र इस पर क्लिक करे या ना करे, लेकिन अगर उसको उस वेबसाइट पे दिख गया, उसका इंप्रेशन उसको दिख गया, तो वो काउंट हो गया। तो ऐसे 1000 इंप्रेशंस के लिए आपको एक फिक्स प्राइस देना पड़ता है। मिसाल के तौर पे मान लीजिए आपका जो CPM price है वो $20 है, ठीक है। आपने जो डिजिटल ऐड चलाया वो 2000 पेजेस पे या दो या एक ही पेज पे या अलग अलग पेजेस पे टोटल 2000 बार कस्टमर्स को दिखाई दिया, अलग अलग कस्टमर्स को दिखाई दिया एक ड्यूरेशन में। तो 2000 CPM क्या है 20, यानी कि आपकी फीस हो गई $20 उन 2000 इंप्रेशंस को दिखाने के लिए, ठीक है। अगर यहीं पर आप CPC के ऊपर यानी कि कॉस्ट पर क्लिक के ऊपर बेस्ड होता आपका पेमेंट मॉडल, तो वो 2000 इंप्रेशंस में से जितने लोगों ने क्लिक किया होता, मान लीजिए 20 लोगों ने क्लिक किया, तो आप 20 क्लिक के आपको पैसे देने पड़ते हैं और फिर आपकी एक कॉस्ट फिक्स डिसाइड होती है कि पर क्लिक का कितना पैसा है, तो फिर आप उसके हिसाब से पैसे देते हैं। एडवर्टाइज़र अपने हिसाब से चूज़ कर सकता है कि कौन से कैंपेन में उसको कौन सा मॉडल सूट करता है। अगर वो ज़्यादा कन्वर्जन फोकस्ड एडवर्टीज़मेंट चलाना चाहता है तो वो कॉस्ट पर क्लिक के ऊपर जाएगा। अगर वो एक अवेयरनेस कैंपेन चला रहा है जहाँ पे उस वक्त इमीडिएटली कन्वर्जन से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ज़्यादा जो उद्देश्य है वो अवेयरनेस फैलाने में, जैसे कि सरकारी जो नरेंद्र मोदी के आप देखते रहते हैं, दुनिया भर के ऐड आते हैं, आप कोई भी वेबसाइट खोलिए बीजेपी के बहुत सारे ऐड आते हैं, वहाँ पे बीजेपी कुछ बेच तो रही है नहीं जो आप क्लिक करो और आप ख़रीद लो, वो एक अवेयरनेस कैंपेन है। तो उसमें जो उनका मॉडल है वो CPM based ही होगा, क्योंकि वो एक अवेयरनेस फैला रहे हैं। तो पर 1000 इंप्रेशंस वो कितना पैसा पे कर रहे हैं, उनकी एक फ़िक्स प्राइस होगी और उसके हिसाब से वो पे करते होंगे गूगल को या जो भी उनकी एडवर्टाइजमेंट एजेंसी है। तो ये था CPM को बहुत ही आसान तरीके से समझाने वाला छोटा सा वीडियो। अगर अच्छा लगा तो लाइक और Subscribe और शेयर भी कर दीजिए। इस तरीके के क्या क्यों कैसे टेक्नोलॉजी वीडियोस मेरे चैनल पे बनते रहते हैं। I will see you in the next one. Thank you.